Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Roshani Pathak. आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे पितृपक्ष में आने वाली इन्दिरा एकादशी का व्रत कब है, पूजा व पारण का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन क्या करें और क्या न करें। शास्त्रों के अनुसार Ekadashi का व्रत भगवान विष्णु को समर्पित है। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक साल आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की Ekadashi के दिन indiraekadashi व्रत रखा जाता है। वैसे तो हर महीने के दोनों पक्षों की Ekadashi खास होती है, लेकिन इन्दिरा एकादशी पितृपक्ष में पड़ने के कारण अधिक शुभ मानी जाती है। मान्यता है कि इन्दिरा एकादशी व्रत के प्रभाव से अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने का पुण्य और सात पीढ़ियों तक के पितरों को तृप्ति प्राप्त होती है। तो आइए हम सबसे पहले जानते हैं इन्दिरा एकादशी के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो साल 2024 में इन्दिरा एकादशी का व्रत 28 सितंबर शनिवार को रखा जाएगा। Ekadashi तिथि प्रारंभ होगी 27 सितंबर दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर। Ekadashi तिथि समाप्त होगी 28 सितंबर दोपहर दो बजकर उनचास मिनट पर। पूजा का अभिजीत मुहूर्त होगा 28 सितंबर प्रातःकाल ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट तक। पारण का समय होगा उनतीस सितंबर प्रातःकाल छः बजकर छः मिनट से प्रातःकाल आठ बजकर इकतीस मिनट तक। द्वादशी तिथि समाप्त होगा उनतीस सितंबर सायंकाल चार बजकर सैंतालीस मिनट पर। आइए अब जानते हैं इन्दिरा एकादशी की पूजा विधि के बारे में। शास्त्रों के अनुसार Ekadashi व्रत की शुरुआत दसवीं तिथि से हो जाती है। दसवीं के दिन सात्विक भोजन ग्रहण कर अगले दिन Ekadashi की सुबह स्नान के बाद सूर्य को जल अर्पित कर व्रत का संकल्प लें। पूजा स्थल पर भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित कर प्रतिमा के सामने धूप दीप जलाएं। अब फल, फूल, तिल, दूध, पंचामृत व तुलसी दल अर्पित करें और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। इसके बाद व्रत कथा पढ़कर आरती करें। अगले दिन द्वादशी की सुबह व्रत का पारण कर ब्राह्मण को दान दक्षिणा देकर विदा करें। अब जानते हैं कि इन्दिरा एकादशी के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो शास्त्रों के अनुसार Ekadashi के दिन चावल नहीं खाना चाहिए। इस दिन तामसिक भोजन जैसे कि लहसुन, प्याज और मसूर की दाल का सेवन नहीं करना चाहिए। Ekadashi के दिन तुलसी की पत्तियों को तोड़ना वर्जित माना गया है। पूजा में इस्तेमाल के लिए एक दिन पहले ही तुलसी की पत्तियों को तोड़कर रख लेना चाहिए। इन्दिरा एकादशी के दिन तुलसी की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का माला जाप करना चाहिए। पितृपक्ष की इस Ekadashi के दिन पितरों का तर्पण और ब्राह्मण भोज कराकर शाम के समय दक्षिण दिशा में एक दीपक जलाना शुभ होता है। Ekadashi के दिन पीपल के पेड़ में जल और दूध अर्पित कर सरसों के तेल का दीपक जलाने से पितृ प्रसन्न होते हैं।
तो उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो हिंदू धर्म से जुड़े हर एक व्रत और त्यौहार की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।